नमस्कार, कैसे हैं? नमस्कार, मैं हूं Rakesh, आप लोगों के सामने स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, प्रिपरेशन में लगे होंगे और kvs prt के लिए नया लेक्चर आप लोगों के सामने है, लेक्चर नंबर 12, डे 12 हमारा है ये। और हम इसमें एक और evs का एक बड़ा सेक्शन देखने जा रहे हैं। इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, नाम है citizens right in democracy. जो सिलेबस है उसमें ये नाम दिया हुआ है, है ना। तो बहुत से लोग जो, जिन्होंने थोड़ा सा पॉलिटी को कम देखा हुआ है या और कुछ परीक्षा, कुछ विषयों को ट्रेडिशनल नाम से जानते हैं, तो इसको लेकर थोड़ा कंफ्यूज हो सकते हैं। लेकिन खैर, आपको इन बड़े-बड़े नामों में कुछ नहीं पढ़ना है। और नाम है इसका, वास्तविक रूप से टॉपिक है फंडामेंटल राइट्स, मौलिक अधिकार, मूलभूत अधिकार, आधारभूत अधिकार, ठीक है। उसके ऊपर ये क्वेश्चंस हैं। और इंडियन पॉलिटी की तो जान है, है ना। हमारे, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की सबसे महान विशेषता ही यही है, मौलिक अधिकार। तो कभी भी आप EVs, GS, current affairs में इस सेक्शन से हमेशा क्वेश्चंस देखेंगे, मौलिक अधिकार, इसके ऊपर। तो इस टॉपिक को आप जान जाइए और इस पर आपके क्वेश्चंस आ रहे हैं, लेक्चर आ रहे हैं। ये जो, ये जो लेक्चर है क्वेश्चंस के साथ एनालिसिस का कंसेप्ट का भी है। आप इस, इस तरह के लेक्चर बहुत कम जगह देखते होंगे। इसके साथ साथ कॉपी जरूर बना लीजिएगा मेरे सारे लेक्चर्स की, डे वाइज लेक्चर्स को लिखते रहिए। जो चीज़ नहीं आती है वो लिखिएगा, बस जो आती है क्यों टाइम वेस्ट करेंगे, ठीक। अब इसको देखिए, जो मैं करा रहा हूँ हर क्लास में अलग अलग टॉपिक अभी करा रहा हूँ, बिकॉज वो रिपीटिशन पे नहीं जा रहा है। एक टॉपिक से बहुत सारे क्वेश्चन बनेंगे और अभी मैं हर टॉपिक पे एक एक कुछ कुछ क्वेश्चन दिखा रहा हूँ आपको कि कैसे क्वेश्चन बनते हैं, कैसे पढ़ने हैं। अगर आपने थोड़ा बहुत पढ़ा हुआ तो बहुत मज़ा आएगा आपको, पहली बार पढ़ने जा रहे हैं तो थोड़ा कम मज़ा आ सकता है, लेकिन हाँ कोशिश करेंगे तो ज़बरदस्त तरीके से आगे बढ़ेंगे। मैं बता दूँ कि kvs के इस सेशन को अगर आप लोग कंप्लीटली कर लेते हैं तो आप देखेंगे कि जिन जिन सेक्शन से लेक्चर कराया गया है उन लेक्चर से ही आपको सीधे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। सिलेबस में अगर कोई बदलाव नहीं हुआ तो सिलेबस में बदलाव होता है तो हम और मेहनत से आगे की ओर बढ़ेंगे। चलिए चीज़ों को शुरू करते हैं और आगे की ओर बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, फंडामेंटल राइट। इसके ऊपर 10 प्रकार से क्वेश्चन आ सकते हैं। क्वेश्चन सुनते रहिएगा, बात यहाँ सुनने की है। बहुत से बच्चे बोलते हैं कि सर पीडीएफ दे दीजिए, ऐसे लिखने में मजा नहीं आता है। जब तुमको लिखने में मजा नहीं आता तो सिलेक्शन से जाओ भूल, है ना। ईमानदारी की बात यही है, जब हमको लिखने में मजा आ रहा है तो आपको लिखने में मजा आना चाहिए। फंडामेंटल राइट का मतलब था मौलिक अधिकार। मौलिक वर्ड को अगर आप ब्रेक करेंगे तो इसका अर्थ है वो बेसिक चीज़, बेसिक नीड, है ना। और जब बात होगी अधिकारों की तो वो अधिकार जो एटलीस्ट जीवन जीने के लिए भी आवश्यक होते हैं। मनुष्य जीवन जीता है, उस, उस जीवन को सही प्रकार से जी लेने के लिए जो बेसिक नीड्स वाले राइट्स होते हैं वो उसको मौलिक अधिकार बोलते हैं। और भारत के संविधान में कहाँ दिया गया है? भारत के संविधान के भाग 3 में दिया गया है सर। तो एक क्वेश्चन तो ये आ गया कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के किस भाग में सर फंडामेंटल राइट्स हैं? भाग 3 में है। एक चीज़ कि, कितने, मतलब कितने राइट्स हैं हम हमको दिए गए हैं? छः प्रकार के, छः प्रकार के अधिकार दिए गए हैं। कितने प्रकार के दिए गए हैं? छः प्रकार के अधिकार दिए गए हैं। उनके अंदर फिर सब पार्ट्स किए गए हैं। अब एक और क्वेश्चन आ गया, दो क्वेश्चन हो गए। एक और क्वेश्चन इससे क्या आएगा कि किस अनुच्छेद से किस, किस अनुच्छेद तक, हमारे संविधान के किस आर्टिकल से किस आर्टिकल तक फंडामेंटल राइट्स की बात की गई है तो आर्टिकल 12 से आर्टिकल 35 की बात के, के अंदर जो जितनी भी चीज़ें हैं वो हमारे मौलिक अधिकारों से ही जुड़ी हुई हैं, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, है ना। जो आर्टिकल 12 है वो इसमें स्टेट को डिफाइन किया गया है, है ना, सबसे पहले, क्योंकि जो फंडामेंटल राइट्स होते हैं वो स्टेट्स के अगेंस्ट दिए, दिए जाते हैं जनता को, है ना, कि स्टेट उसमें दखल देगा तो उसके खिलाफ भी जा, जा सकती है जनता, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान आपको देना है। आर्टिकल 12 ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, आर्टिकल, आर्टिकल 13 तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आर्टिकल 13 को एकदम ध्यान दे दीजिएगा। आर्टिकल 13 ही बताता है कि अगर हमारे इस फंडामेंटल राइट्स से कोई भी छेड़छाड़ करेगा, कोई भी विधायिका छेड़छाड़ करेगी, है ना, तो सीधे सीधे जो सुप्रीम कोर्ट है वो कस्टोडियन है इस प्रकार से इसका, है ना। और कोई भी ऐसा कानून अगर संसद बनाती है तो सुप्रीम कोर्ट जो है उस कानून को नष्ट कर सकती है, अगर वो कानून किसी भी प्रकार से डायरेक्टली इनडायरेक्टली से लोक फंडामेंटल राइट्स, मौलिक अधिकारों के ऊपर कुठाराघात करता है, अगर उन्हें तोड़ने की कोशिश करता है तो, तो आर्टिकल 12 और 13 ध्यान दे दीजिएगा। 14 से हमारे सारे राइट्स शुरू हो जाते हैं, ठीक। तो तीन क्वेश्चन हो गए। अब देखते हैं ये क्वेश्चन, इसमें अब मैं बीच बीच में से क्वेश्चन कराऊंगा, ये मानूंगा कि आपको कुछ क्वेश्चन आते हैं कैसे आर्टिकल 12 से 35 के बीच में, है ना। तो जो करा रहा हूँ तो अल्ट्रा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पहले क्लास में तो मैं अल्ट्रा इंपॉर्टेंट ही कराऊंगा। आर्टिकल 32 बच्चे क्या है, खूब क्वेश्चन आते हैं इस पर, खूब क्वेश्चन आते हैं। आर्टिकल 32 को बोलते हैं संवैधानिक उपचारों का अधिकार। इंग्लिश में बोलेंगे राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज। मतलब क्या है इसका कि जब आपके, आपके ऊपर कोई ऐसा खतरा उत्पन्न हो जाए, है ना, जिससे आपकी जो फंडामेंटल राइट्स हैं वो लगे कि खतरे में पड़ गए हैं। मान लीजिए आपको अरेस्ट कर लिया गया, कैसे बात बनेगी अब, है ना। मान लीजिए आपकी किसी भी प्रकार से आपकी मौलिकता, आपके मौलिक अधिकारों का हनन किया जा रहा है, तो आप कहाँ जा सकते हैं, कोर्ट में जा सकते हैं ना। यही आर्टिकल है जो सुनिश्चित करता है कि अगर आपके कोई अधिकार छीनेगा, मौलिक अधिकार, तो आप कोर्ट जा सकते हैं। सोचो अगर ये अधिकार नहीं होते और खूब सारे और अधिकार ऐड कर दिए गए होते तो क्या फ़ायदा होता। पुलिस वाले ने उठा के बंद कर दिया बिना बात, जब मैं उसके अगेंस्ट कोर्ट जा ही नहीं सकता, मेरी स्वतंत्रता बाधित कर दी उसने, मेरा स्वतंत्रता का अधिकार छीन लिया उसने, और उसके अगेंस्ट मैं कोर्ट ही नहीं जा पा रहा हूँ, तो फिर क्या, किस काम का मेरे लिए फंडामेंटल राइट। इसीलिए बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने आर्टिकल 32 को संविधान की मूल आत्मा के रूप में आ, कहा था कि भाई ये संविधान की मूल आत्मा है, ये आर्टिकल 32, यही हमारे फंडामेंटल राइट्स कोर जो है उसकी रक्षा करता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। इसके तहत सुप्रीम कोर्ट में आप सीधे जा सकते हो। इसके अंतर्गत पांच प्रकार की रिट होती हैं जो रिट आप डाल सकते हैं, है ना। वो आप लोगों ने सुनी होंगी, हैबियस कॉर्पस हो गया आपका, प्रोहिबिशन हो गया, सर्टियोररी हो गया, ये पांच प्रकार के, मैंडामस हो गया, क्यो वारंटो हो गया, ये पांच प्रकार के जो रिट हैं वो जो जो सुप्रीम कोर्ट में इस आर्टिकल के तहत आप डाल सकते हैं। और आर्टिकल 226 के तहत आप हाई कोर्ट भी जा सकते हैं अगर आपके मौलिक अधिकारों का हनन होता है तो सीधे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन यहाँ से इंपॉर्टेंट है, कितना घूम घूम के क्वेश्चन आ जाएगा बहुत सारा कि अंबेडकर जी ने किसको बोला आत्मा इसी को क्यों इंपॉर्टेंट है, ये ये इंपॉर्टेंट है, क्या क्या इसमें होता है, इसमें सीधे हम सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं अगर हम हमारे अधिकारों का हनन होता है तो। किस प्रकार जा सकते हैं, पाँच प्रकार की रिट, रिट मतलब एप्लीकेशन, पाँच प्रकार से जा सकते हैं, है ना, अलग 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 रिट लगा के आपके बिहाफ पे कोई लगा सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। ये डन हो गया। नेक्स्ट पॉइंट की ओर, कौन सा मौलिक अधिकार सिर्फ इंडियंस के लिए है? कौन सा मौलिक अधिकार सिर्फ इंडियंस के लिए? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन खूब पेपर में आता है। दो मौलिक अधिकार में बड़ी बात होती है, एक तो प्रेस फ्रीडम वाली और एक इसके ऊपर। तो देखिए मौलिक अधिकार वैसे सबके लिए, सबको लिए मिले हुए होते हैं, लेकिन कुछ विशेषाधिकार सिर्फ देश के निवासियों के लिए होते हैं, है ना। अब मान लीजिए इसमें ऑप्शन आप देगा तो आपको क्लियर हो जाएगा सीधे, जैसे स्वतंत्रता का अधिकार है तो सबके लिए है, अब कोई विदेशी आएगा उससे हम अरेस्ट थोड़ी कर लेंगे, है ना। या, अ, समानता का अधिकार, इक्वलिटी सबके लिए है। लेकिन एक अधिकार है अभिव्यक्ति की आज़ादी, अभिव्यक्ति की, ये ना सिर्फ इंडियंस के लिए है। अब हम अपने सिस्टम को कोस सकते हैं, अपने सिस्टम के अगेंस्ट भी बोल सकते हैं, लेकिन कोई विदेशी को एक लिमिटेड दायरे में ही अभिव्यक्ति का अधिकार है, ठीक है। तो आर्टिकल 19, आर्टिकल 19 बच्चे बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सिर्फ इंडियंस के लिए है, ठीक, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलिए KVS PRT की क्लासेस लगातार चल रही हैं, KVS PRT से अगर अभी तक आप नहीं जुड़े तो बिल्कुल जुड़ सकते हैं। Seven six seven eight double six double eight two seven, ये लेक्चर्स प्लीज़ ज़रूर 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 करिए, मल्टीपल टाइम करिए, अपनी कमजोरी को अपना हथियार बनाइए, जो विषय कमज़ोर हैं उस पर तेज़ी से हमला कीजिए। नेक्स्ट पॉइंट की ओर अगर हम चलते हैं, एक सिंपल सा क्वेश्चन है, कौन सा मौलिक अधिकार, आ, आ, अच्छा ये क्वेश्चन ही था, मैंने क्वेश्चन लिख दिया कि इनमें से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है। नीचे चार अलग-अलग अधिकार दिए हुए हैं बच्चे, है ना, ये चार अलग-अलग अधिकार दिए हुए हैं, इसमें से पूछ रहा है कि कौन सा फंडामेंटल राइट्स बच्चे नहीं है। समानता का अधिकार बिल्कुल है सर, समानता का अधिकार बिल्कुल मौलिक अधिकार है। शोषण के विरुद्ध अधिकार, हाँ जी बिल्कुल है, आर्टिकल तेईस चौबीस इसी से रिलेटेड है। शोषण, अगर आपका कोई शोषण करता है खासतौर से बाल, बालकों के ऊपर, तो ये उसके अगेंस्ट में हम कार्रवाई कर सकते हैं, तो ये भी फंडामेंटल राइट है। हड़ताल का अधिकार, ये फंडामेंटल राइट नहीं है। धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, बिल्कुल सबको अपने धर्म की स्वतंत्र, धर्म को मानने और प्रचार प्रसार करने का अधिकार है। तो जो सी ऑप्शन, थर्ड ऑप्शन बच्चे ये गलत है। हड़ताल का अधिकार फंडामेंटल राइट नहीं है, ये तो, ये तो लीगल राइट है एक प्रकार से, है ना, जो जिस जगह पे आप हड़ताल करें उसके कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग आप कर सकते हो, तो ये फंडामेंटल राइट बिल्कुल भी नहीं है। थर्ड ऑप्शन बेसिक सा क्वेश्चन था, इजी क्वेश्चन था, परीक्षा में आया हुआ इसलिए पूछ रहा हूँ मैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब देखिए, अब आप कहेंगे कि सर ये कुछ अधिकार तो बता दीजिए कि कौन-कौन से अधिकार किस किस में आते हैं। तो जैसा मैंने बताया 12 से लेके 35 तक हमारे फंडामेंटल राइट्स आते हैं। बारहवां जो फंडा, जो बारहवां आर्टिकल है वो <coughs> स्टेट को डिफाइन करता है। स्टेट मतलब राज्य को डिफाइन करता है कि इसमें जो भी राज्य शब्द यूज़ हुआ उसका क्या अर्थ है। राज्य शब्द मतलब जो भी सरकार का प्रतिनिधि है वो राज्य है। सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट, जो भी राज्य के पदाधिकारी हैं वो सब स्टेट के रूप में होते हैं।
तो जो समानता का अधिकार है वो 14 से 18, आर्टिकल 14 से जो 18 है वो राइट टू इक्वलिटी के ऊपर है। स्वतंत्रता 19 से 22, ठीक, स्वतंत्रता का अधिकार बड़े मस्त जबरदस्त है ये। उन्नीस इक्कीसवां इक्कीसवां अधिकार, इक्कीसवां आर्टिकल इसी के अंतर्गत है, है ना, right to liberty, right to live, जीने का अधिकार, उसके अंतर्गत सारे अधिकार हैं। अगर कोई अधिकार समझना है ना किस आर्टिकल में, तो इक्कीस समझ लेना। जीने का अधिकार, विदेश जाने का अधिकार, सब कुछ, मतलब कहीं भी ट्रैवल करने का अधिकार, है ना, राइट टू प्राइवेसी, प्राइवेसी में रहने का अधिकार, तो मतलब बहुत ज़्यादा जो 21 है उसकी विवेचना बहुत ज़्यादा हुई है ना। बच्चों को मुफ्त शिक्षा का जो अधिकार है, सब कुछ आर्टिकल 21 में होता है। शोषण के विरुद्ध अधिकार आर्टिकल 23 24 है बच्चे, <coughs> सॉरी, शोषण के विरुद्ध अधिकार हो गया। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, संस्कृति और शिक्षा का अधिकार, तो ये आपका हो गया 25 से 28 तक। और संस्कृति और शिक्षा के प्रसार प्रसार का 29 से 30 तक, ठीक है। और उसके बाद आपका बत्तीसवां जो कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज है वो आपका छठा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट हो गया, ठीक। अब इसके अंतर्गत एक और चीज़ है कि पहले सात फंडामेंटल राइट हुआ करते थे, पहले सात मौलिक अधिकार हुआ करते थे। एक था राइट टू प्रॉपर्टी, हाँ, संपत्ति का अधिकार, बाद में उसको हटा दिया गया। संपत्ति के अधिकार को फंडामेंटल राइट में से हटा के उसे लीगल राइट बना दिया गया और वो आर्टिकल 301 में फेंक दिया गया, उसको वहाँ भेज दिया गया, ठीक। इसको भी आपको दिमाग में बैठा के रखना है, ठीक। अब ये बोले फंडामेंटल राइट्स का संरक्षक कौन होता है, जैसे मैंने बताया आर्टिकल 13, सुप्रीम कोर्ट हमारे एक प्रकार से फंडामेंटल राइट्स का कस्टोडियन है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का भी कस्टोडियन है। तो अगर क्वेश्चन में कई बार सुप्रीम कोर्ट ना आए, सीधे न्यायपालिका, तो जुडिशरी जो है ना वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की कस्टोडियन है। जब भी हम हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कोई प्रॉब्लम आती है तो जुडिशरी के पास बड़ी ताकत दी हुई है, ठीक है। फंडामेंटल राइट्स के कंसेप्ट में आर्टिकल जो थर्टीन है वो इसमें सीधे सीधे दिया हुआ है। अच्छा, एक क्वेश्चन और आता है कि किस आर्टिकल को, चलो मैं देखता हूँ अभी, पहले कुछ आर्टिकल डिस्कस कर लेते हैं। आर्टिकल 24, इसके ऊपर खूब क्वेश्चन आते हैं। आर्टिकल 24 क्या कहता है? यह है शोषण के विरुद्ध अधिकार। क्या है? शोषण, है ना, राइट अगेंस्ट द एक्सप्लॉयटेशन, है ना, शोषण के विरुद्ध अधिकार, मतलब कोई किसी को एक्सप्लॉइट नहीं कर सकता। इसमें क्या है, 14 वर्ष से कम उम्र के बच्चे को, है ना, आप जबरदस्ती श्रम नहीं करा सकते, है ना, किसी भी ऐसी कंडीशन में उसे काम नहीं करा सकते जहां उसकी लाइफ को थ्रेट हो। तो आर्टिकल 24 है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बच्चों से से लगा हुआ है। और इसी से लगा लगता हुआ आर्टिकल 23 भी है। ये दो आर्टिकल हैं राइट टू शोषण के विरुद्ध अधिकार में, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन में। इसमें बालाश्रम, फोर्स्ड लेबर, तस्करी, मानव तस्करी, ये सब बैन है, है ना। आर्टिकल 23 में किसी से आप जबरदस्ती काम नहीं करा सकते, बंधुआ मजदूरी, इस सब इस सब टाइप का, तो आर्टिकल 23 है। तो 23, 24 दोनों शोषण के विरुद्ध अधिकार हैं, ध्यान दीजिएगा। इसमें एक और क्वेश्चन आता है, आर्टिकल 17 बच्चे खूब पूछा गया, खूब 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 पूछा गया। आर्टिकल 17 वन ऑफ द ईजीएस्ट है, छुआछूत के विरुद्ध अधिकार। कोई अगर हमसे भेदभाव करता है, जाति, धर्म, रंग भेद, किसी भी आधार पर अगर भेदभाव होता है तो वो आर्टिकल 17 का उल्लंघन है। मतलब किसी के साथ अगर भेदभाव हो रहा है तो इसका मतलब उसका आर्टिकल 17 का उल्लंघन किया जा रहा है, वो कोर्ट जा सकता है, वो न्यायपालिका के पास जा सकता है। हम जो छुआछूत देखते हैं ना, सरकार ने इसको ही तो मिटाने के लिए इतने कानून बनाए हैं। अब जो हमारे पिछड़े वर्ग हैं, जो हमारे डिप्राइव्ड क्लास हैं, उनके उत्थान के लिए कोट मतलब कि अलग अलग कोटाज रखे हैं, इसीलिए रखे ताकि ये इनका उत्थान हो सके। तो राइट अगेंस्ट अनटचेबिलिटी है ना, अस्पृश्यता के विरुद्ध अधिकार, ये बहुत ज़बरदस्त आर्टिकल है, इसको ध्यान देना, छुआछूत के विरुद्ध, ठीक है। अब अट्ठारहवां आर्टिकल क्या कहता है? अट्ठारहवां आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, बड़ा मस्त भी है। अट्ठारहवां आर्टिकल कहता है कि कोई भी व्यक्ति अपने नाम के आगे टाइटल नहीं लगा सकता। जैसे आज़ादी से पहले पता क्या, कुछ लोगों को ना अंग्रेज सरकार ने टाइटल दे दिए थे ताकि वो बड़े दिखें, जैसे खान बहादुर, राज बहादुर, बाज बहादुर, लॉर्ड, है ना, ये सब। इससे क्या हो जाता है कि लोगों के बीच में समानता खत्म हो जाती है। अब मैं हूँ, मैं नॉर-, मैं नॉर्मल हूँ, मेरा एक, एक, एक और कोई व्यक्ति है पड़ोस में, उसको इसको जो गवर्नमेंट ने उसको राय बहादुर का खिताब दे दिया, तो टाइटल लगने से वो समानता डिस्टर्ब हो गई, है ना। तो टाइटल का यूज़, एबॉलिशन ऑफ टाइटल, उपाधियों का अंत इसमें बोला गया है ना। अब जो उपाधियां हैं उनका अंत कर, कोई भी उपाधि नहीं दी जाएगी। अब इसमें एक्सेप्शंस है, जो भी डिफेंस पर्सनल हैं वो अपना डेजिग्नेशन उसमें लगा सकते हैं, जैसे कि लेफ्टिनेंट कर्नल, कर्नल, ब्रिगेडियर, सब लोग लगाते हैं। इसके साथ साथ जो सिविलियन अवार्ड्स मिलते हैं, जैसे कि पद्मा अवार्ड्स हो गए, पद्मश्री, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, है ना, या भारत रत्न, जो भी सिविलियन अवार्ड हैं, या जो भी डिफेंस फोर्सेस के अवार्ड्स हैं, इसके साथ साथ जो उनकी डेजिग्नेशन है वो उनको लगाया जा सकता है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा हो सकता है, बाकी उसके अलावा नहीं। आर्टिकल 16 बड़ा इंपॉर्टेंट है, रोजगार से संबंधित है, है ना, कि पब्लिक जो सर्विसेज हैं उसमें सबको बराबर अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगी बिना किसी भेदभाव के। ये बहुत ज़रूरी है, बहुत ध्यान देना है। तो इसमें आपको किसी कैटेगरीज क्यों होती है, तो वो होता है कि अपलिफ्टमेंट के लिए, ताकि सबको बराबर बैटल फील्ड मिल सके, ठीक है, सारे ग्राउंड बराबर हो जाएं। तो आर्टिकल 16 ही बहुत है, ये सार्वजनिक क्षेत्र में सबको समानता का अधिकार, सबको समान अवसर का अधिकार, इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ टू ऑल, सबको अब फॉर्म भरने के लिए सब भर सकते हैं फॉर्म, है ना, अगर आप एलिजिबिलिटी क्लियर करते हैं तो सिंपली, तो दायरे में रख के आप इस, इस आर्टिकल का लाभ उठा सकते हैं। एक और क्वेश्चन, आर्टिकल 21 जैसा मैंने बताया, क्वेश्चन देखो ये है, इसको हमारे मूलभूत अधिकार का हृदय बोला जाता है, heart of fundamental rights, heart of fundamental rights, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारे मूलभूत अधिकारों का भी मेन अंदर का हृदय है, ये हार्ट है। क्यों? आर्टिकल 21 के जीने का अधिकार है भाई, इसके आगे तो कुछ भी नहीं है ना। जीवन जीने का अधिकार, राइट टू लिबर्टी, जीवन जीने का अधिकार, इसके आगे कुछ भी नहीं, ठीक है। और इसमें 16 से अधिक अधिकारों का की विवेचना की जा चुकी है। राइट टू एजुकेशन इसी में है, विदेश जाने का अधिकार इसी में है, राइट टू प्राइवेसी इसी में है। जो भी सामान्य जीवन में बहुत बेसिक सा अधिकार होता है वो कहीं ना कहीं निकल के यहीं आया हुआ होता है, वो कहीं ना कहीं यहीं से आया हुआ होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन, प्रेस की स्वतंत्रता। प्रेस फोर्थ पिलर माना जाता है। प्रेस की स्वतंत्रता किस आर्टिकल में निहित है? आर्टिकल 19 ए। आर्टिकल 19 ए बहुत सवालिया निशान है प्रेस की स्वतंत्रता के ऊपर, आप सब लोग देख रहे होंगे। खैर, इस पे हमेशा विवाद का विषय बना रहता है। भारत की जो रैंकिंग है वो विश्व में प्रेस फ्रीडम में बहुत बढ़िया है भी नहीं, ठीक है, और इस पर काफ़ी विवाद की स्थिति बनी रहती है। तो ये हो गया, ये है कुछ क्वेश्चंस, बस थोड़ा सा चेहरा दिखा एक प्रकार से आपको तैयार करने के लिए कि कितना कुछ पढ़ना है, कितना कुछ छोड़ना है, क्या जम के मेहनत करनी है। और मेहनत करते रहेंगे तो सिलेक्शन बिल्कुल दूर नहीं है। पहला लक्ष्य रखना है रिटर्न क्लियर करने का, इंटरव्यू तो हम करा देंगे, ठीक है, मेहनत करेंगे, आपका रिटर्न जब क्लियर होगा ना, आधा कॉन्फिडेंस यूँ आ जाएगा इंटरव्यू के लिए आपको, सीरियसली। तो लग के पढ़िए, ऐसे ही पढ़िए, और लेक्चर ये आते रहेंगे, जल्द जल्दी से चीज़ों को लेकर आगे बढ़ते रहिए। शुभकामनाएं भविष्य के लिए, और अपने दोस्तों को तक इसको भेजिएगा लेक्चर अगर अच्छे लगे तो। उम्मीद करता हूँ आप सभी लोगों को लेक्चर अच्छा लगा होगा। Thank you, thank you so much, bye bye.